हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। I hope आप सभी अच्छे होंगे, सेफ होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रोटेक्टेड होंगे और नाम जप आप ज़रूर से कर रहे होंगे। तो चलिए देखते हैं आज आपके स्पिरिट गाइड्स आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए। यूनिवर्स प्लीज़ मुझे बताइए मेरे व्यूअर्स के स्पिरिट गाइड्स आज उन्हें क्या मैसेज देना चाहते हैं, क्या गाइडेंस है उनके लिए, प्लीज़ बताइए यूनिवर्स। श्री रामा, तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले तो आप आप जो भी भक्ति के मार्ग पर हैं, ओके, यहाँ पे जिन तक भी ये वीडियो पहुँच रहा है, आप भक्ति के मार्ग पर चल रहे हैं, ईश्वर का नाम जप कर रहे हैं, सत्य के मार्ग को फॉलो कर रहे हैं, ओके। और ये जो आप पाथ फॉलो कर रहे हैं, यहाँ पे जब सत्य के मार्ग में आपको थोड़ी बाधाएँ आ सकती हैं या आ रही होंगी, तो यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कहना चाहते हैं कि सत्य का मार्ग कठिन ज़रूर है, यहाँ पे आपको थोड़ी पे थोड़ा पेन ज़रूर मिलेगा, लेकिन अंत में सफलता आप ही की होगी, अंत में जीत सत्य की ही होगी, ओके। इतना विश्वास आपको अपने ऊपर, अपने ईश्वर के ऊपर, अपने स्पिरिट गाइड्स के ऊपर बनाए रखना है। साथ ही यहाँ पे अगर आपकी मैरिज लाइफ में कोई ऑब्स्टिकल्स थे, मैरिज लाइफ में कोई बाधाएँ आ रही थी, अप्स एंड डाउन चल रहे थे, तो मैरिज लाइफ भी अब आपकी बहुत पॉजिटिव वे में आगे बढ़ेगी, ओके। जिस तरीके से आप चाहते हैं उस तरीके से यहाँ पे आपकी मैरिज लाइफ में एक पॉजिटिविटी आएगी, ओके। और साथ में यहाँ पे आ, मुझे डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी भी फील हो रही है। हो सकता है कुछ व्यूअर्स यहाँ पे डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी में हो, ओके, या फिर आपकी डीएम डीएम एनर्जी जो है, अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, सोलमेट जर्नी में हैं, यहाँ पे ट्रू लवर्स हैं, तो आपकी DM energy, divine masculine energy जो है वो बैलेंस हो रही है, ओके। यहाँ पे डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी का बैलेंस होना मतलब यहाँ पे आप बहुत पहले पहले आप बहुत ज़्यादा इमोशनल होते थे, हर चीज़ में आप बहुत सेंसिटिव सोल्स हैं, हर चीज़ में आप बहुत जल्दी इम्पैक्ट हो जाते थे, ट्रिगर हो जाते थे और चीज़ों को हर दिल से ज़्यादा सोचते थे, है ना, दिल से हर चीज़ का डिसाइड करते थे। लेकिन यहाँ पे अब आप चीज़ों को समझ रहे हैं बहुत अच्छे से उसे और प्रैक्टिकल वे में भी यूज़ कर रहे हैं उसे, जहाँ पे लॉजिकल यूज़ लॉजिक यूज़ करना है वहाँ पे लॉजिक भी यूज़ कर रहे हैं। और जब मैंने सकाए तो ट्रिपल टू देखा है मैंने, तो ये कौन डेफिनेटली यहाँ पे जो भी व्यूअर्स यहाँ पे ट्विन फ्लेम जर्नी में है, ओके, यहाँ पे आपकी डिवाइन मस्कुलाइन एनर्जी बैलेंस हो रही है। साथ ही यहाँ पे आपके पर्सन की भी inner inner energies, inner yin yang energy जो है, शिव शक्ति की एनर्जी है, वो यहाँ पे बैलेंस हो रही है। और वो अवेकनिंग की जो दौर उनका चल रहा है वो यहाँ पे बहुत पॉजिटिव वे में चल रहा है और वो भी स्पिरिचुअल पाथ को फॉलो कर रहे हैं और एक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, आपकी तरफ एक्शन की तरफ उनका जो है वो एक स्टैंड ले रहे हैं आपकी तरफ एक्शन लेने के लिए। और जब मैंने एक्शन कहा है तो यहाँ पे कार्तिकेय जी का कार्ड आया है, तो डेफिनेटली यहाँ पे एक्शन ले रहे हैं आपके पर्सन।
और साथ ही यहाँ पे आप आप में डेफिनेटली कुछ व्यूअर्स ऐसे हैं जिनमें कुछ स्किल्स डेवलप की जा रही है। अगर आप स्पिरिचुअल पाथ पर हैं, भक्ति के मार्ग पर हैं, डिवाइन जर्नी में है, यहाँ पे आपकी कुछ साइकिक एबिलिटीज़ जो हैं वो अनलॉक होंगी आने वाले समय में। कुछ ऐसा आप करेंगे जो आपके सोल पर्पस से आपको कनेक्ट करेगा। साथ ही यहाँ पे आपको बहुत पॉजिटिव होकर के पॉजिटिव सोचना है, दूसरों के बारे में भी सोचना है, लेकिन आपको यहाँ पे बहुत स्ट्रेटेजिकली भी सोचना है। ओके, अपने आप को सेफ रखना है। आप कुछ भी काम करते हैं और किसी को अपने अपने ड्रीम्स, अपने गोल्स या आपके कुछ अनुभव हो रहे हैं स्पिरिचुअलिटी में, वो आपको बिल्कुल भी शेयर नहीं करने हैं। अगर आपके कोई गुरु हैं, कोई मेंटोर हैं जिनकी आप गाइडेंस में ये सभी चीज़ें स्पिरिचुअल पाथ फॉलो कर रहे हैं तो उन्हें आप ज़रूर शेयर कर सकते हैं, लेकिन बाकी किसी को भी अपने स्पिरिचुअल एक्सपीरियंसेस किसी को भी शेयर नहीं करने चाहिए। ओके, और उसके साथ में यहाँ पे अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हैं जहाँ पे लीडरशिप स्किल की ज़रूरत है और आपको ये डाउट है कि आप क्या इसे कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो यहाँ पे आपके स्पिरिट गाइड्स कहना चाहते हैं कि आप अपनी वर्थ को, अपनी वर्थ पर डाउट मत कीजिए। आप बिल्कुल कर सकते हैं। आप में वो स्किल्स हैं, वो क्वालिटीज़ हैं कि आप एक लीडरशिप की क्वालिटी लेकर ही आए हैं। ओके, अभी तक आप नहीं पहचान पाए थे, लेकिन आप बहुत जल्दी अपनी लीडरशिप स्किल से भी आप अपनी लीडरशिप स्किल को भी पहचान पाएंगे बहुत जल्दी। ओके, ऐसा आपके यहाँ पे स्पिरिट गाइड्स कहना चाहते हैं। साथ में चैतन्य महाप्रभु आए हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे चैतन्य महाप्रभु जो है वो श्री कृष्णा जी की ही अवतार हैं। मैंने अभी ट्रिपल फोर देखा है, तो यहाँ पे आपका श्री कृष्णा जी के प्रति जो है डिवोशन बढ़ रहा है, या फिर आप जिनको भी अपना इष्ट मानते हैं, जिनका आप नाम जप करते हैं, भक्ति करते हैं, उनके साथ आपका जो कनेक्शन है वो बहुत स्ट्रांग हो रहा है। ओके, आप एक ऐसी सोल है, बहुत ही सेंसिटिव सोल्स है, बहुत प्योर सोल्स हैं। आप दूसरों के दुख को देखकर जो दुखी हो जाते हैं ना, बहुत ज़्यादा इस तरीके की एम्पैथ सोल्स हैं आप यहाँ पे। लाइट वर्कर्स, आप यहाँ पे लाइट वर्कर्स हो सकते हैं। साथ ही अगर आप यहाँ पे ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या स्पिरिचुअल पाथ पर हैं, सोलमेट जर्नी में हैं, तो आप यहाँ पे स्टार सीड्स भी हो सकते हैं। यहाँ पे आपको हो सकता है कुछ ऐसे साइंस मिल रहे हों जिनसे आपको ये बार बार कहा जा रहा हो कि आप स्टार सीड्स हैं, तो यस, ये कंफर्मेशन है कि आप स्टार सीड्स हैं। आप गॉड से कनेक्टेड हैं। आप यहाँ पे इस पास्ट, इस लाइफ टाइम से गॉड से कनेक्टेड नहीं है, आप पास्ट लाइफ टाइम से आप ईश्वर का नाम जप करते आए हैं, भक्ति करते आए हैं। उसी की ब्लेसिंग है कि आप यहाँ पे इस जन्म में भी, इस बर्थ में भी आप ईश्वर को, ईश्वर का नाम जप कर रहे हैं। ओके, ये आपकी पास्ट लाइफ की ब्लेसिंग्स हैं, पास्ट लाइफ के गुड कर्माज हैं। और जब मैंने ऐसा कहा है तो यहाँ पे ट्रिपल फाइव देखा है और ये आपकी भक्ति दिन ब दिन बढ़ने वाली है। आप जिस तरीके की भक्ति करना चाहते हैं, जिस तरीके से अपने ईश्वर से कनेक्ट होना चाहते हैं, उस तरीके से हो पाएंगे। आप अपने इंट्यूशन की सुन पाएंगे। आपका इंट्यूशन पावर इतना अच्छा हो रहा है आपके ईश्वर, आपके स्पिरिट गाइड्स के ब्लेसिंग से कि आप दूसरों के मन में क्या चल रहा है ना, क्या क्या चल रहा है मतलब किस तरीके की उनकी इंटेंशन है आपके लिए, किस भाव से वो आपके लिए आ रहे हैं, आपसे बातें कर रहे हैं, वो भाव आप समझ पाएंगे। ये आप आप अगर आप अपने ईश्वर का नाम जप कर रहे हैं, भक्ति कर रहे हैं, तो ये उस बात का प्रभाव है कि आप यहाँ पे उस चीज़ से अपने ईश्वर से कनेक्ट हो पा रहे हैं। वाराह अवतार, तो देखिए यहाँ पे आ, ये वाराह अवतार जो है श्री हरि विष्णु जी का अवतार है। बैनिशमेंट ऑफ फियर, आपके अंदर से डर की न, डर की एनर्जी, जो एक नकारात्मक एनर्जी है ना, डर की, फियर की एनर्जी, वो यहाँ से रिमूव की जा रही है। किसी प्रकार का, जिस प्रकार का भी डर आपके अंदर इस वक्त है, कोई ऐसा डर है जो आपको आगे बढ़ने से रोक रहा है, आ, आगे कोई स्टेप लेने से रोक रहा है, एक नई शुरुआत करने से रोक रहा है, तो यहाँ पे उस डर से अपने आप को बाहर निकलने के लिए कहा जा रहा है। आपके स्पिरिट गाइड्स आपको कहना चाहते हैं कि आप बिल्कुल कैपेबल हैं, आप में वो स्किल्स हैं और साथ ही आप प्रोटेक्टेड भी हैं। ओके, जब आप में आपको इतनी सारी ब्लेसिंग्स आपके स्पिरिट गाइड्स आपको दे रहे हैं तो आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप में वो इंटेलिजेंस है कि आप कोई भी काम जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बिल्कुल निडर होके आप काम को शुरू कीजिए। ओके, और साथ में यहाँ पे आपको freedom from the fear of dirt and darkness, तो यहाँ पे आपको आपके मन में कुछ ऐसा भय था कि किसी ने आपके ऊपर कोई नेगेटिविटी यूज़ तो नहीं की, कोई ब्लैक मैजिक वगैरह कुछ इस तरह से कुछ तो ऐसा किया है या नहीं किया है, इस तरह के आप डाउट में थे। तो यहाँ पे आपको कहा जा रहा है कि अगर किया भी था तो उससे आपको फ्री किया जा रहा है। ओके, अब आपको उसकी उसकी चिंता नहीं करनी है, आपको अपने आप पर फोकस करना है, नाम जप करना है और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपनी ग्रोथ पर ध्यान दीजिए, ईश्वर से कनेक्ट होने पर दीजिए। जितना ज़्यादा आप ईश्वर से कनेक्ट होंगे, ईश्वर की एनर्जी से कनेक्ट होंगे, अपने इष्ट की एनर्जी से कनेक्ट होंगे, तो कोई नेगेटिविटी, कोई तंत्र विद्या आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी। और साथ में अगर आपको फिर भी डाउट है तो यहाँ पे आप बजरंग बाण का पाठ ज़रूर कीजिए और दुर्गा कवच या जिनका भी आप कवच करना चाहें उनका कवच कीजिए, बट बजरंग बाण का पाठ आप ज़रूर से कीजिए। ओके, हर जब भी आपको नेगेटिविटी लगे उस वक्त आप बजरंग बाण का पाठ ज़रूर कर सकते हैं। और साथ में अगर आप टाइम की कमी हो, आप ऐसा हर वक्त तो हम नहीं कर पाते हैं ना, तो यहाँ पे मैं कम्युनिटी में बजरंग बाण की चौपाई डेली डालती हूँ। तो वो इसलिए डालती हूँ कि जिसके सामने भी आए वो समझ पाए कि बज बजरंग बाण की चौपाई जो है वो प्रोटेक्शन के लिए, आपके प्रोटेक्शन के लिए। आप जब भी आपको नेगेटिविटी लगे, इवन जब भी आपकी थॉट आपको नेगेटिव होते हुए लगे ना, तुरंत वो चौपाई अपने मन में बोलना शुरू कर दीजिए, कंटिन्यूसली बोलते रहिए जब तक आपको नॉर्मल फील नहीं हो। तो ये बजरंग बजरंग बली जी की चौपाई है, ये काम ना करे ऐसा हो नहीं सकता है। ओके, आप करके देखिए, आपका आप ज़रूर इसका पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर देख पाएंगे। एक कार्ड और लेते हैं यहाँ पे।
और यामा तो ये यामा जो है वो यम देवता है, डेथ का कार्ड है यहाँ पे। तो आपके जीवन से जो भी नकारात्मकता है वो ख़त्म हो रही है। आने वाले समय में आपके सबसे पहले तो थॉट्स में जो बहुत नेगेटिविटी थी ना वो ख़त्म कर रहे हैं आपके स्पिरिट गाइड्स, आपके ईश्वर। साथ ही आप यहाँ पे प्रोटेक्टेड हैं, आपके एंजल्स, आपके ईष्ट यहाँ पे आपके साथ हैं और आपको यहाँ पे सही राह पर चलने के लिए कहा जा रहा है। आपको डरना नहीं है। अगर आपको कोई बात गलत लगती है, आपको लगता है कि आपके साथ कुछ गलत हो रहा है, तो वहाँ पे स्टैंड लेना सीखिए, अपने अपने लिए स्टैंड लेना सीखिए। यही सेल्फ लव है। अगर आप खुद के लिए स्टैंड नहीं ले सकते तो आप सेल्फ लव कहीं फॉलो नहीं कर रहे हैं। ओके, सब सेल्फ लव में सबसे पहले अपने अपने लिए स्टैंड लेना ही आता है। अगर आप खुद से प्यार नहीं करते हैं, अगर आप अपने लिए स्टैंड नहीं ले रहे हैं, इसका मतलब आप खुद से प्यार नहीं करते हैं और खुद से प्यार नहीं करते हैं तो आप ईश्वर से कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। ओके, तो ये बात आप याद रखिए। यहाँ पे आपके ईश्वर आपके साथ हैं, आपके स्पिरिट गाइड्स आपके साथ हैं। आपको कहा जा रहा है कि अपने डियर, अपने सॉरी, अपने फियर को ख़त्म कीजिए, अपने डर को ख़त्म कीजिए, ईश्वर को साथ रखते हुए जो काम आप करना चाहते हैं यहाँ आप ज़रूर करेंगे। ओके, कर पाएंगे आप। और जब आप करते हैं यहाँ पे तो आपकी लाइफ में जजमेंट आएगा, आपकी लाइफ में आपके ईश्वर, आपके ईष्ट, आपके स्पिरिट गाइड्स जजमेंट लेकर आएंगे, डेफिनेटली लेकर आएंगे। ओके, तो व्यूअर्स ये थी आज आपके स्पिरिट गाइड्स के मैसेजेस, बहुत पॉजिटिव हैं और बहुत मोटिवेटिंग है। आपके लिए गाइडेंस है, आप गाइडेंस ज़रूर फॉलो कीजिए प्लीज़, है ना। स्पिरिट गाइड्स जो आपको रीडिंग के दौरान गाइडेंस देते हैं वो गाइडेंस आपको फॉलो करने के लिए ही दी जाती है। अगर आप गाइडेंस प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो यहाँ पे आपको सक्सेस ज़रूर मिलेगी। ओके, आपको ब्लेसिंग ईश्वर की ज़रूर मिलेगी। ओके फ्रेंड्स, तो ये थी आज आपके स्पिरिट गाइड्स के मैसेजेस। I hope आपको अच्छे लगे हों। तो प्लीज़ कमेंट में आके ज़रूर बताइएगा कि रीडिंग आपको कैसी लगी और अपना ध्यान रखिए, नाम जप कीजिए, अपने ईश्वर से कनेक्ट होइए। और और हाँ, एक और बात मैं कहना चाहती हूँ कि आपको जो भी साइंस मिलते हैं, सिंक्रोनिसिटीज़ होती हैं एंजल नंबर्स की, या आपको कुछ ऐसे फिजिकल सिम्टम्स होते हैं अगर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो उन पर आपको ध्यान इतना ज़्यादा नहीं देना है, आपको उलझना नहीं है उनमें। ओके, साइंस आ रहे हैं, दिख रहे हैं, उनको एक्सेप्ट कीजिए कि हाँ ये साइंस मुझे दिख रहे हैं, उनका मीनिंग जानिए और उसे let go कीजिए। उसमें उलझना नहीं है कि ये क्या है, ये क्यों है, इसका मतलब क्या है। जितना ज़्यादा आप उलझेंगे, उतना जितना ज़्यादा आप साइंस में उलझेंगे, उतना ज़्यादा आप खुद को कंफ्यूज करेंगे। ओके, आपका मेन गोल है, आपका मेन पर्पज़ है यहाँ पे अपने ऊपर ध्यान देना, ईश्वर से जुड़ना। जब आप ईश्वर से जुड़ते हैं तो यहाँ पे सभी चीज़ें आपके अनुसार होना शुरू हो जाती हैं। ओके, ये गाइडेंस आप याद रखिए व्यूअर्स। ये स्पिरिट गाइड्स आपको बताना चाहते हैं, आप जिनको भी अपना इष्ट मानते हैं वो खुद आपको यहाँ पे आके ये बताना चाहते हैं। मैं नहीं कह रही हूँ, मैं कुछ नहीं कह रही हूँ, आपके ईश्वर ही आपको ये कहना चाहते हैं। तो प्लीज़ ये गाइडेंस फॉलो कीजिए। ओके व्यूअर्स, और आप जो इतने पॉजिटिव कमेंट्स करते हैं, thank you so much, thank you so much. आप चैनल की वाइब्रेशंस इतनी हाई रखते हैं, आपके ही ब्लेसिंग्स की वजह से आपकी ही आशीर्वाद, आपकी गुड विशेस की वजह से चैनल्स आपकी और हमारी सभी की वाइब्रेशंस इतनी हाई होती हैं। Thank you so much, thank you, God bless you. चलिए मिलते हैं फ्रेंड्स अब नेक्स्ट रीडिंग में ऐसी ही प्यारी ब्लेसिंग्स के साथ, पॉजिटिव मोटिवेशनल रीडिंग के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखिए। जय Shri Krishna, God bless you, Radhe Radhe.